The Heart.
तो आ गए चिंकी पिंकी, पढ़ा सुना हो गया तो क्या करोगे आप? हाँ
हाँ दादाजी, बड़ा हो गया, अभी हम आए हैं कहानी सुनने।
दादाजी बताओ ना, कहानी बताओ ना।
तो कौन सा कहानी सुनना है तुम्हें? हाँ, राक्षस का या भूतों का या राजपुत्र का? बताओ बताओ।
मैं बताऊंगा, मैं बताऊंगा।
तो बताओ कौन सा कहानी सुनना है तुम्हें टिंकी?
मुझे एक असली भूतों का कहानी सुनना है दादाजी।
और तुम्हें पिंकी, तुम्हें किसका कहानी सुनना है?
मैं भी सुनना चाहती हूँ असली भूतों का कहानी दादाजी, बताइए बताइए ना।
तो मैं आज शुरू करने जा रहा हूँ एक बहुत डरावना कहानी। तो सुनो। बहुत दिन पहले मेरा एक दोस्त था, उसका नाम था प्रशांत। ये कहानी उसी का है, सच्ची जीवन का कहानी। एक शाम प्रशांत बस पकड़ने के लिए बस स्टैंड में खड़ा था और तब, उफ, बहुत देर हो गया, शायद लास्ट बस भी चला गया है। नहीं नहीं, वहाँ से एक टैक्सी आ रही है, उसको मुझे पकड़ना ही पड़ेगा। भैया कुमारगंज जाओगे?
हाँ हाँ जाएंगे, बैठिए बैठिए। हेलो, कौन? अभी मैं गाड़ी चला रहा हूँ। हाँ हाँ ठीक है, मैं पहुँच जाऊँगा। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, रखिए रखिए, सामने से गाड़ी आ रही आ रही है, रखिए। आ आ बचाओ आ।
The next day.
मालूम हो रहा है कि मिस्टर प्रशांत जाग गए हैं।
हेलो मिस्टर प्रशांत, अभी आपको कैसे लग रहा है? आह, मेरे सर फटे जा रहे हैं और और सीने में सीने में सीने में बहुत दर्द कर रहे हैं डॉक्टर बाबू, सीने में बहुत दर्द कर रहे हैं डॉक्टर बाबू। मैं कुछ याद नहीं कर पा रहा हूँ। मुझे क्या हुआ था, मैं कहाँ हूँ?
आप अभी अस्पताल में हैं। आपका आपका बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ था। आपको कुछ कुछ याद नहीं आ रहा है? आप सोचिए, आपका बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ था। नहीं डॉक्टर मुझे कुछ याद नहीं रहा है। मुझे मुझे कुछ याद नहीं आ रहा है। आपका टैक्सी के साथ एक बस का एक्सीडेंट हुआ और आपका ड्राइवर स्पॉट में ही मारा गया। आप बहुत लकी है, इसीलिए आप ज़िंदा रह गए। आप ज़्यादा मत सोचिए, अभी रेस्ट कीजिए, मैं फिर आऊँगा। लेकिन डॉक्टर मेरे माथे पे और सीने में इतना दर्द क्यों कर रहे हैं? एक्सीडेंट के टाइम आप गाड़ी से बहुत दूर गिर गए। गिरने के टाइम आपका माथे पे चोट आया और गिरने के समय रास्ते के पास में पड़ा हुआ एक रॉड आपका सीने में घुस गया। और, और उसका बाद क्या हुआ डॉक्टर बाबू? और आप रास्ते से दूर सीने में रॉड लेके एक जंगल में पड़े रहे थे। और तभी एक पास से जाता हुआ एंबुलेंस एक्सीडेंट स्पॉट से आपको लेकर इस हॉस्पिटल में लेके आए। उसका बाद ऑपरेशन हुआ। बहुत देर चला वो उस ऑपरेशन और आप ठीक हो गए। और इसीलिए मैंने आपको बोला, आप बहुत लाकी है मिस्टर प्रशांत। आप समझे? उफ, भगवान, सभी आपका दया है। आ, आ, ओ, उफ, मेरे सीना डोंट वरी मिस्टर प्रशांत, ऐसे होता है। आप तो बहुत बड़े ऑपरेशन से उठा है ना। थोड़ा वेट कीजिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। हाँ, अभी आप रेस्ट कीजिए, मैं शाम को आऊँगा आपको देखने के लिए। Okay, good luck.
Several days later.
Doctor बाबू, आपके कृपा से ही मैं सुस्त हो चुका हूँ और आज मैं घर जा रहा हूँ, इसीलिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर बाबू। ओके मिस्टर प्रशांत, अभी आप पूरा सुस्त हो गए हैं। अगर आपको कोई भी तकलीफ हो तो मुझे ज़रूर कॉल करना। ओके ओके, फिर मिलेंगे। उफ, इतना दिन बाद घर लौट के बहुत अच्छा लग रहा है। आज रात हो गया, सोने जाता हूँ। कल से ऑफिस जाना पड़ेगा, बहुत छुट्टी ले ली, अभी काम करना पड़ेगा। बहुत दिन अच्छी मूवी नहीं देखा, आज एक ज़बरदस्त मूवी देखता हूँ सोने से पहले। उफ, इस तरफ सीने में बहुत दर्द कर रहा है।
आह, अभी ठीक है। उफ गॉड, मैं तो डर ही गया था। <laughs> प्रशांत जब टीवी देख रहा था तब प्रशांत को कुछ महसूस हुआ। प्रशांत को ऐसे लगा जैसे एक साया मूर्ति उसके पीछे खड़ा है बहुत देर से, और वो बहुत डरने लगा। और इसके बाद प्रशांत बेहोश होके गिर गए।
The next day.
बहुत दिन बाद ऑफिस में ज्वाइन करके अच्छा लग रहा है, लेकिन कल रात क्या हुआ था? वो मेरा भ्रम था या मेरा सपना या हकीकत? तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अभी काम में दिमाग लगाता हूँ, काम करूँगा तो सब ठीक हो जाएगा।
Hello mister Prashant, how are you now?
Oh sir, I am absolutely fine. I am ready for my job.
Very good, very good. तो मिस्टर प्रशांत, आप अभी जाके मैडम से मिलिए, मैडम आपको पूछ रहे थे।
Okay sir, मैं अभी मैडम से मिलने जा रहा हूँ।
अरे अरे प्रशांत बाबू, आप ठीक हो गए?
हाँ मिस जूली, मैं अभी बिल्कुल ठीक हो गया हूँ।
ये सुन के मुझे बहुत अच्छा लगा प्रशांत बाबू।
अभी मुझे मैडम बुला रहे हैं, मैं मैडम से मिलके आता हूँ। उसके बाद मैं तुमसे दिल खोल के गप्पे करूँगा। May I coming madam?
Oh mister Prashant, yes yes, come in.
Madam, आपने मुझे बुलाया है?
हाँ, मैंने आपको बुलाया था। अब आपका तबीयत कैसा है मिस्टर प्रशांत?
ऐसे तो अच्छे ही है, लेकिन थोड़ा वीकनेस है। टाइम के साथ ठीक हो जाऊंगा मैडम।
ओके, अगर आपका तबीयत ज़्यादा ख़राब हो जाए तो आप कुछ दिन के लिए छुट्टी ले सकते हैं।
थैंक यू मैडम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
ओके, अब आप जाके ऑर्डर देख लीजिए।
ओके मैडम, मैं अभी जाता हूँ।
Six Hours later.
उफ, कल रात तो अच्छे से मूवी नहीं देख पाया। चलो आज एक मूवी देख लेते हैं।
उफ, इस तरफ़ सीने में बहुत दर्द कर रहा है। आह, अभी ठीक है।
The next day.
कल रात क्या हुआ था? वो मेरा भ्रम था या मेरा सपना या हकीकत?